नमस्कार दोस्तों, मैं Premnath Verma आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल jadi buti ka desi nuskha में स्वागत है। जैसे कि दोस्तों आप लोग इस पौधे को देख रहे हैं, इस जड़ी बूटी को देख रहे हैं, इस औषधि को देख रहे हैं, तो जानते भी होंगे, अगर नहीं जानते तो मैं क्या करने के लिए बैठा हूँ आपको बताने के लिए। तो दोस्तों ये जो औषधि देख रहे हो आप, ये Gulhad का फूल है। Gulhad तो आप जानते हो, जिसको अड़हुल बोलते हैं, गाँव में लोग अड़हुल के नाम से जानते हैं इसको। और ये बहुत ही दिव्य जड़ी बूटी है। आयुर्वेद के अनुसार सदियों से इसका उपयोग जड़ी बूटियों में होता आया है। तो दोस्तों आप इसको देख लो और पहचान लो। ये Gulhad का पेड़ जो है, ये देखो इसकी कलियां हैं। दोस्तों आप इसको देख लो और पहचान लो। तो आज हम बात करेंगे गंजेपन की। हमारे बहुत से भाई हैं ऐसे कि जिनके सर पे बिल्कुल बाल ही नहीं है, बिल्कुल Ganje हो चुके हैं। तो आज हम गंजेपन से निजात कैसे पाएंगे, आज उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों आप इसको देख लो और पहचान लो। तो ये Gulhad का पेड़ हमारे भारतवर्ष में हर राज्यों में पाया जाता है, अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग नाम से जाना जाता है। दोस्तों आपके यहाँ पे किस नाम से जाना जाता है आप कमेंट में ज़रूर बताना। तो दोस्तों आप ये देख लो, इसके पत्ते हैं, ये Gulhad के पत्ते हैं। तो दोस्तों ये Gulhad का फूल जो होता है ये मंदिरों में चढ़ाया जाता है और हमारी नवरात्रि आती है तो नवरात्रों में चढ़ाते हैं, माता रानी को चढ़ाते हैं। माता रानी इससे बहुत खुश होती हैं और ये हमारे भारतवर्ष में हर राज्यों में पाया जाता है। तो दोस्तों आप इसको देख लो, आपको आसानी से मिल जाएगा, बहुत आराम से मिलेगा। तो अगर ऐसी प्रॉब्लम है आपको, अपने घर में किसी को सर पे बाल बिल्कुल नहीं है, झड़ गया है, तो आज हम उससे निजात कैसे पाएंगे, बाल को कैसे उगाना है, इसकी दवा कैसे बनानी है, कितनी मात्रा में इसकी दवा लेनी है। ये देखो फूल कितने सुंदर फूल होते हैं इसके। तो दोस्तों आप इसको देख लो और पहचान लो। तो आपको करना क्या है कि आपको Gulhad का फूल देख लेना है, ये फूल जो है पेड़ देख लेना है, इसके फूल को तोड़ लेना है आपको। इसके फूल को तोड़ लेना है आपको 50 ग्राम की मात्रा में इसके फूल को तोड़ के सुखा देना है। सुखा के इसको बारीक पीस लेना है, बारीक पीस के इसका पाउडर बना लेना है। आप पाउडर बना लेते हो इसका, उसको किसी डब्बे में रख दो। और इसके बाद आपको 100 ग्राम के मात्रा में गौमूत्र लेना है। गौमूत्र आपको अगर गांव में मिल जाता है तो ठीक है, अगर गांव में नहीं मिलता है तो आप मार्केट से लेके आओ, आपको आसानी से मिल जाएगा, बहुत आराम से मिल जाएगा मार्केट में, पंसारी की दुकान पे। तो आपको 100 ग्राम के मात्रा में गौमूत्र डालना है और 50 ग्राम के मात्रा में जो आप पाउडर बनाए हो उस Gulhad का, वो पाउडर 100 ग्राम के मात्रा में गौमूत्र के अंदर डाल देना है और उसको मिला लेना। मिला के उसका उसको बराबर मिला लेना है। मिलाने के बाद आपको अपने सर पे उसी का लेप करना है और शाम को आप उसको थोड़ा गाढ़ा लगाओ, अपने सर पे थोड़ा गाढ़ा लगाना है आपको, गाढ़ा लगा के लेप करना है और पूरी रात ऐसे छोड़ देना है, पूरी रात छोड़ देना है। सुबह आपको उठ के नहा लेना है, सुबह आपको नहा लेना है। इसी प्रकार से आप चार से पाँच दिन करोगे तो आपका जो बाल है वो धीरे धीरे उगने लग जाएगा, झड़ा हुआ बाल धीरे धीरे उगने लग जाएगा। और कंटिन्यू ऐसे पंद्रह से बीस दिन करते रहे तो आपका बाल धीरे धीरे आने लग जाएगा। और आपको एक से डेढ़ महीना कंटिन्यू करना है इसी प्रकार से। तो अगर आप डेढ़ महीने तक कंटिन्यू करते रहे तो आपका जो झड़ा हुआ बाल है वो बिल्कुल वापस आ जाएगा, बिल्कुल घना बाल आ जाएगा आपके सर पे, बिल्कुल उग जाएगा सब बाल। तो दोस्तों जिस प्रकार से बताया गया आपको उसी प्रकार से करना है और उतने ही मात्रा में लेना है। तो दोस्तों ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो और दोस्तों शेयर करना ना भूलें। फैला दो पूरे इंडिया में वीडियो को, आप भी देखो अपने यार दोस्तों को बोलो, वो भी देखेंगे, आप भी इसका फ़ायदा उठाओ और वो भी इसका फ़ायदा उठाएंगे। नमस्कार, जय हिंद।